इस वीडियो में हम कक्षा सेवन किसलय भाग टू class 7 का किसलय हिंदी बुक है एनसीईआरटी का, और हम जानेंगे इस वीडियो में इसका चैप्टर नंबर एक, पहला चैप्टर, ठीक है, जिसका नाम है मानव बनो, जो एक कविता है और जिनके रचनाकार है शिव मंगल सिंह सुमन। ऑब्जेक्टिव में पूछा जाता है मानव बनो कौन सी विधा है, तो कविता है। इनके रचनाकार कौन है, तो शिव मंगल सिंह सुमन। तो याद रखिएगा इस बात को। इसका हिंदी अर्थ समझेंगे और इसके बाद इसका प्रश्न उत्तर भी इसी वीडियो में जानेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। लाइक कर दीजिए, सब्सक्राइब इसीलिए कर दीजिए ताकि अगला चैप्टर का वीडियोज़ आपको मिले। और आपके क्लास का सारा वीडियोज़ बना हुआ है, प्लेलिस्ट आप देखिए या डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे देते हैं, उसको देख लीजिए, ठीक है। शुरू करते हैं। मानव बनो। अब हम लोग तो मानव हैं ही, लेकिन मानव बनने के लिए क्यों कहा गया है, कभी यहाँ पर इस बात का चर्चा क्यों की है, समझिए। क्योंकि मानव के रूप में हम लोग मानव नहीं है, मानव का कुछ जो गुण होते हैं वो हम में नहीं है, उसको लाने के लिए, निखारने के लिए कभी कहते हैं। ध्यान दीजिएगा आप सब। है भूल करना प्यार भी। अब भूल करना प्यार भी का मतलब क्या हुआ कि हम लोग प्यार से दुलार से भी गलतियां करते हैं। है भूल या मनुहार भी। मनुहार मतलब होता है कि मनाना या विनती, मतलब किसी को मनाने के लिए किसी की विनती भी करते हैं, ये भी हमारी भूल है, ठीक है। पर भूल है सबसे बड़ी करना किसी का आसरा। लेकिन ये दोनों भूल, प्यार से भूल किए, किसी को मनाने के लिए भूल किए, गलती किए, ठीक है, लेकिन सबसे बड़ी भूल क्या है, किसी का आसरा मतलब आशा करना। हम लोग क्या करते हैं, किसी के आशा पर रहते हैं। आशा पर आप अभी आप ही का कोई फेयर होगा तो ये व्यक्ति, एक्स व्यक्ति हमको ये फेयर लिख देगा, उसी की आशा पर आप हैं। तो आसरा किसी का करना सबसे बड़ा भूल है, ठीक है। मानव बनो मानव ज़रा, बोला हे मनुष्य, मनुष्य बनिए, आप मनुष्य तो हैं ही, लेकिन मनुष्य बनिए, किसी पर आसरा नहीं करना है। अब आगे क्या कहा गया है, अब अश्रु दिखलाओ नहीं। अश्रु मतलब आंसू होता है। बोलता है अब आंसू दिखाओ नहीं, अब हाथ फैलाओ नहीं। किसी के सामने हाथ फैलाना मनुष्य का काम नहीं है। हुंकार कर दो एक जिससे थरथरा जाए धरा। धरा मतलब होता है धरती, अश्रु आंसी आंसू, धरा मतलब पृथ्वी। हुंकार कर दो मतलब मेहनत के बल से इतना मेहनत कीजिए कि धरती भी कांप उठे, ठीक है। मानव बनो मानव जरा। इसका भाव क्या है समझिएगा। कवि ये कह रहे हैं कि आंसू दिखाना, हाथ फैलाना मनुष्य का काम नहीं है। अगर आपको किसी चीज़ की आवश्यकता है तो आप आंसू क्यों दिखा रहे हैं, आप किसी से मांग क्यों रहे हैं? आप खुद में, आप में उतनी शक्ति है, आप उस चीज़ को हासिल कीजिए, मेहनत करके उस चीज़ को वापस कीजिए, आप लीजिए उस चीज़ को, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब आगे देखिए क्या कहा गया है। उफ हाय कर देना कहीं, उफ हाय कर देना कहीं, शोभा तुम्हें देता नहीं। अब कभी कहते हैं मनुष्य आदमी क्या करता है, किसी चीज़ को छोड़ देता है, नहीं होता, ओहो हाय ये काम हमसे नहीं होगा, ऐसा ये मनुष्य को शोभा नहीं देता। मनुष्य को उफ हाय कर देना शोभा नहीं देता। इन आंसुओं से सींच कर कर दो विश्व का कण कण हरा, मानव बनो मानव जरा। अब बोला इन आंसुओं से हाय करके हम रोने लगते हैं, भगवान अब क्या होगा। तो इस हाय करने से अच्छा इस आंसुओं से आप सींच कर खुद को स्ट्रांग कीजिए, दुनिया के कोने कोने को हरा भरा कीजिए, ताकि कोने कोने से लोग आपको देखे, आपको सुने, आपसे सीख लें। आप मनुष्य बनिए, आप सब चीज़ हासिल कर सकते हैं। मनुष्य में इतनी शक्ति होता है कि दुनिया की हर चीज़ को वो हासिल कर सकते हैं। आगे देखिए, अब हाथ मत अपने मलो, जलना अगर ऐसे जलो। अगर आपको कोई चीज़ प्राप्त करना है, होता है ना कुछ मनुष्य ऐसे हाथ पकड़ करके मसोलते रहता है, काश हम ये कर लेते, अब नहीं होगा। तो हाथ मलना मनुष्य का काम नहीं है। जलना अगर ऐसे जलो, अपने हृदय की भस्म से कर दो धरा को उर्वरा, मानव बनो मानव जरा। अब बोल रहा है जलना, हम किसी को देखकर जलते हैं, फलाना व्यक्ति के पास ये चीज़ है, उसके पास वो चीज़ है, तो ऐसे हमको नहीं जलना है। अगर जलना ही है तो अपने हृदय की भस्म से, गर्मी से जलिए, ठीक है, अपने दिल से जलिए, मेहनत कीजिए, पसीना बहाइए और धरा को उर्वर बना दीजिए, धरती को उर्वर बना दीजिए। आपको जो चीज़ चाहिए उस चीज़ को हासिल कर लीजिए। यही मानवीय शक्ति है और यही असली मानव है। तो मानव बनो मानव जरा। और इनका लेखक है शिव मंगल सिंह सुमन। बहुत बेस्ट कविता रहा है, आप इससे सीखिए, ये नहीं कि बस सुन लीजिए बात खत्म, सीख लीजिए इससे। देखिए आते हैं इसके प्रश्न पर, ध्यान दीजिएगा। मनुहार मतलब मनाना या विनती करना, असुर मतलब आंसू और धरा मतलब पृथ्वी। प्रश्न अभ्यास है, तो ये एक दो तीन चार, चार का कोर खो, टोटल पांच प्रश्न है, इसी में इसका उत्तर जानते हैं। चलिए
फर्स्ट क्वेश्चन है, मानव बनो शीर्षक कविता के कवि कौन हैं? तो इसका उत्तर आपको पहले भी बता चुके हैं, शिव मंगल सिंह सुमन। ठीक है, ऑब्जेक्टिव के रूप में पूछा जाता है। दूसरा प्रश्न है, मानव बनने के लिए हमें कौन-कौन सा कार्य करना चाहिए? तो मानव बनने के लिए हमें किसी का आसरा नहीं करना चाहिए, आंसू नहीं बहाना चाहिए, किसी के आगे हाथ नहीं फैलाना चाहिए, हुंकार करना चाहिए, अपने आंसुओं को जन कल्याण में लगाना चाहिए, मतलब लोगों की मदद में लगाना चाहिए। अगला आपका है, कवि के अनुसार सबसे बड़ी भूल क्या है? तो उत्तर होगा, मानव का सबसे बड़ी भूल है किसी पर आसरा करना, अर्थात आशा लगाना। चौथा में है अर्थ स्पष्ट कीजिए, और चौथा का क प्रश्न है, अब अश्रु दिखलाओ नहीं, अब हाथ फैलाओ नहीं। उत्तर होगा, किसी के सामने मत रो कि हमें इस चीज़ की कमी है, तथा किसी चीज़ के लिए भी हाथ मत फैलाओ, कभी हाथ मत फैलाना अपना अपना हाथ किसी के सामने। और चौथा का ख नंबर का प्रश्न है, अब हाथ मत अपने मलो, जलना अगर ऐसे जलो, अपने हृदय की भस्म से कर दो धरा को उर्वरा। तो इसका हम अर्थ बताते हैं, आपको समझाते हैं। मनुष्य की अपनी भूल पर पछताना नहीं चाहिए, मनुष्य को अपनी भूल पर पछताना नहीं चाहिए, किसी से जलना भी नहीं चाहिए। यदि जलना हो तो धूप की तरह जलो। हे मानव, अपने हृदय भस्म से पृथ्वी को उर्वर बना दो, अर्थात अपने जलन को भी सार्थक कर दो।
तो हमने इस वीडियो में आपको इसका हिंदी अर्थ और प्रश्न उत्तर दोनों जाने हैं इस चैप्टर का। तो आप लाइक कर दीजिए और वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट बॉक्स में लिखिए कोई दिक्कत है, ठीक है, और सब्सक्राइब कर दीजिए अगले वीडियो के लिए, शेयर कर दीजिए अपने दोस्तों के साथ ताकि वो भी सीखें। थैंक यू, मिलते हैं अगले वीडियो में।